बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे भैया हमारा एग्जाम हो चुका है, अब हम कुछ नहीं करना है, हमारा खत्म, हमारे को वेट करना है बस कि ड्यू खुद बुलाएगा या फिर ऐसा कुछ। ऐसा नहीं है। अब आपके लिए हनीत गांधी जी, जो कि शायद वो ड्यू की काउंसलिंग उसकी प्रोसेस के ही हेड्स हैं या फिर उनमें उनकी मेंबर है काउंसलिंग टीम की, तो उनने आप सबके लिए अल्टीमेशन इंटीमेशन डाल दिया है कि सबके सब जाग जाओ, because first week of June, समझ रहे हो, जो कि अराउंड कल से ही शुरू होने वाला है, इसके अंदर अंदर csas portal expected है। मतलब 10 जून तक जो हम मान के चल रहे थे कि खुलेगा, वो कह रहे हैं फर्स्ट वीक ऑफ जून में आ जाएगा। आपकी COUNSELING PROCESS ड्यू की जो है वो csas portal के खुलते ही शुरू हो जाती है। समझ लो स्टेप्स क्या है, तीन स्टेप्स हैं इसके। सबसे पहला स्टेप है, सबसे पहला फेज जो है वो तो सीधा रजिस्ट्रेशन का होता है कि आपको सीएसएएस पर रजिस्टर करना है, वो करते ही आपका पहला फेज खत्म हो जाता है। सेकंड फेज में क्या होता है, आपको वो करना होता है, प्रेफरेंस लिस्ट अपनी सबमिट करनी होती है, वहां पे प्रेफरेंस भरने का ऑप्शन आपको खुल जाएगा, तो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। सबसे सबसे इंपॉर्टेंट प्रेफरेंस वाला ही है, बिकॉज होता क्या है, बच्चे की कैसे भी मार्क्स है, बच्चा टॉप पे ना नॉर्थ कैंपस टॉप कॉलेजेस को रख देता है, तो इससे क्या होता है मेजोरिटी बच्चे अपना मौका गवा जाएंगे। जो समझदारी से बनाएगा प्रेफरेंस लिस्ट वो अपने स्कोर के हिसाब से एक अच्छा कॉलेज आराम से ले जाएगा। तो बहुत ध्यान रखना कि प्रेफरेंस लिस्ट कैसे बना रहे हो, उसको खुद से बना के सबमिट मत कर देना, जरूर हेल्प लेना, बहुत से यूट्यूबर्स आपकी हेल्प करेंगे, मैं खुद आपकी हेल्प करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट्स में पूछो, चाहे तो Telegram channel पे आप देख सकते हो, मैं वहां पर भी आइडियाज डालता रहूंगा, चाहे तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, लेकिन प्रेफरेंस लिस्ट में गलती बिल्कुल मत करना, उससे इंपॉर्टेंट कोई फेज नहीं है। पहला रजिस्ट्रेशन है जो कि फर्स्ट वीक ऑफ जून में हो जाएगा, सेकंड है आपका वो प्रेफरेंस लिस्ट, और थर्ड होता है सीट अलॉटमेंट, जिसमें हमें कुछ नहीं करना होता, हमें खाली पोर्टल पर चेक करना है, ड्यू वाले खुद आपको आपकी सीट अलॉट करेंगे। इसमें क्या होता है, नीचे से ऊपर की तरफ आपकी जो प्रेफरेंस लिस्ट है ना, उसमें नीचे से ऊपर की तरफ आपको सीट्स दी जाती है कि अभी आपको ये मिल रहा है, नेक्स्ट में ये मिल सकता है या ये मिल सकता है, इस तरह से सीट्स दी जाती है। तो ये तीन स्टेप का प्रोसेस है, बहुत ही डिफिकल्ट प्रोसेस नहीं, बस इसमें बस प्रेफरेंस वाला जो एरिया है उस पर ध्यान रखना है। बहुत से बच्चे मुझसे कमेंट करके पूछ रहे थे कि नॉर्थ कैंपस के लिए क्या कट ऑफ है, कैसे उसमें कितने नंबर पे हो जाएगा। अभी इस बात को लेकर परेशान मत हो, पहले नॉर्मलाइज स्कोर आने दो, तभी मैं आपको गेस करके बता पाऊंगा। पर फिर भी एक बात बता दूं, जिस तरह से इस बार रिकॉर्ड ब्रेक रजिस्ट्रेशन हुई हैं और नॉर्थ कैंपस साउथ कैंपस सब कैंपस मिला के अराउंड अस्सी हज़ार से कम ही सीट है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड अराउंड सीट्स है, तो 95% अगर आपका ओवरऑल स्कोर बन रहा है, यानी आपके 800 में से 750 प्लस नंबर नहीं है, तो नॉर्थ कैंपस में सीट्स आपको फर्स्ट सेकंड कट ऑफ में तो नहीं मिलेगी, क्योंकि उनमें बहुत हाई रहता है। 800 में से 800 वाले बच्चे भी अप्लाई करते हैं, समझ रहे हो, 790 780 ऐसे वाले भी होते हैं। तो अगर आपके 800 में से स्कोर्स हैं तो समझ लो 95 परसेंटाइल के अराउंड आपको रहना है, परसेंटाइल के अराउंड, समझ रहे हो, तभी आपको नॉर्थ कैंपस मिल सकता है। आपको साउथ कैंपस के लिए भी आपको एटी परसेंट एटी फाइव परसेंट के ऊपर रहना पड़ेगा फॉर द बिगिनिंग. एंड में तो क्या होता है, फिर स्पॉट राउंड्स भी आते हैं, तब बहुत से बच्चे क्या करते हैं, सीट खाली कर देते हैं, किसी दूसरी यूनिवर्सिटी चले जाते हैं, या फिर कोई प्राइवेट ले लेता है, कुछ कर लेता है, सीट्स खाली होती हैं, तो मौका बनता है लेने का। इसलिए ना प्रोसेस को छोड़ना मत, प्रोसेस से हटना मत, मैं इस पूरे प्रोसेस में आपकी हेल्प करता रहूंगा, बिल्कुल टेंशन मतलब छोड़ना मत प्रोसेस को और लगे रहो। और ना बाकी बच्चों के लिए आसान मत कर दो खुद छोड़ के, इसलिए लगे रहो, बिल्कुल कोई डाउट मत लो। बस ये ध्यान रखो सीएसएस खुलने वाला है, तो आपको बहुत जरूरत पड़ेगी अभी हम लोगों की हेल्प की, तो सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट्स में पूछते रहो, मैं बताता रहूंगा। बिल्कुल कोई मेरे को वो नहीं है कि बहुत कमेंट्स आ रहे हैं वगैरह, चार सौ चार सौ कमेंट आ रहे हैं मेरे, दो सौ लाइक करते हो तुम लोग, इतने कमेंट्स आ रहे हैं, बट कोई इशू नहीं है, मैं आपको जवाब देता रहूंगा। आप लोग बिल्कुल घबराना नहीं, लेकिन अलर्ट हो जाओ, सारे डॉक्यूमेंट्स जमा कर लो, बिल्कुल तैयार हो जाओ, बिकॉज अब सीएसएस खुलने वाला है। All the best guys.